आज मैंने कच्चे आम की खटी मेठी लौंजी एकदम अलग तरीके से बनाई हुई है तो ये सब को बहुत पसंद है तो आप इसको जरूर ट्राय करें इसके लिए मैंने दो मीडियम साइस के आम लिया है और इनके छिलके निकाल लिया है तो इस तरीके से हम सारे आम कट कर लेंगे अब हमारे सारे आम कट हो गये हैं अब हम इनको रोस्ट करेंगे तो मैंने गैस की फ्लेम पर एक स्टैन रख दिया है और उसके उपर हमने आम रख दिये है और इनको हम थोड़ी देर रोस्ट करेंगे हम इनको ज़्यादा रोस्ट नहीं करना बस थोड़ा सा रोस्ट करना है जिससे कि इसमाई स्मोकी फ्लेबर आजए अगर आप इस तरीके से आप लॉंजी बनाएंगे तो आपकी लॉंजी बहुत टेस्टी लगेगे और इसमाई थोड़ा सा स्मोकी फ्लेबर भी आजएगा अब हम इसको पल्टा देंगे दूसरी साइड से भी हमें इतने ही रोस्ट करना है जितना हमने इस साइड से किया है और इसके बाद हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इनको निकाल लेंगे अब हम इनके छोटे छोटे टुकड़े करेंगे तो आप अपने हिसाब से इनको कट कर ले आप जिस साइट के टुकड़े करना चाहते हैं आप कर ले मैंने इनके छोटे छोटे टुकड़े किये है अब हमारे सारे मैंगो कट हो गए है अब हमें इसको पैन में लॉंजी बनाएंगे इसके लिए मैंने एक पैन लिया है उसमें एक चमच ओयल डाला है अब ओयल को गरम होने देंगे ओईल करम होने के बाद हम आदा छोटा चमच जीरा आदा छोटा चमच सौफ और आदा छोटा चमच मैथी डालेंगे और थोड़ी सी हीन अब इसको हमें बस आदा मनेट भूनना है उसके बाद हम इसमें थोड़ी सी हल्दी डालेंगे इसको भी मिक्स कर लेंगे इसके बाद हम आम डाल देंगे आम डालने के बाद हमें एक से दो मनेट तक रोश करना है ध्यान रहे कि फ्लेम को हमें स्लो ही रखना है जब यह roast हो जाए तो इसके बाद हम इसमा आधा छोटे चम्मच लाल मिच पाउडर और नमक टेस्ट के नोशार डालेंगे और इसको भी हम mix कर लेंगे जब यह अच्छे से mix हो जाएगा इसके बाद हम इसमाँ पानी डालेंगे तो मैंने एक कप पानी डाला है और इसको mix कर लेंगे mix करने के बाद हम इसको ढखके 4-5 मिनिट तक पकने देंगे slow flame पर अब 4-5 मिनिट हो गए हैं अब हम आम को चेक करेंगे अगर हमारे आम सौप्ट हो गए हैं तो इसके बाद हम good डालेंगे अगर आपके आम सौप्ट नहीं हुए तो इसके 2-3 मिनिट तक ढखके और रख दें अब हम इसमादा कटोरी को डालेंगे good डालने के बाद हम इसको mix कर देंगे mix करने के बाद हम इसको 2-3 मिनट तक और पकने देंगे slow flame पर लॉंजी को आप अपने हिसाब से गाड़ा पतला रख सकते हैं तो अभी 2-3 मिनट और रखने के बाद ये एकदम गाड़ी हो जाएगी तो आप अपने हिसाब से इसको गाड़ा पतला कर सकते हैं तो दोस्तो इस तरीके से आप लॉंजी बनाएंगे तो आपकी लॉंजी बहुत टेस्टि बनेगे और एकदम Smokey flavor में बनेगे तो आप हम flame को बद कर देंगे और लॉंजी को हम ठेंड़ा होने देंगे ठेंड़ा होने के बाद हम इसको maps करेंगे तो अब हम इसको सब करेंगे तो आप इसको चटनी की तरह भी खा सकते हैं या आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं आपके रोटी से पराठे के साथ या किसी के भी साथ आप खा सकते हैं यह बहुत टेस्टी लगता है यह खटी मीटी होती है तो बच्चों को तो बहुत पसंद होत और हमें कमेंट्स में बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी थैंक यू